Good morning dear student today is your Hindi class आज हम पढ़ेंगे हिंदी व्याकरण की किताब से कारक। लेसन नंबर सेवन कारक। पेज नंबर ट्वेंटी सिक्स कारक। कारक क्या होता है बच्चों? जो वाक्य में संज्ञा या सर्वनाम शब्दों के क्रिया के साथ जो संबंध होता है, उसे हम क्या कहते हैं बच्चों? कारक। कारक कारक कितने प्रकार के होते हैं? आठ प्रकार के होते हैं। जैसे इस बुक में आपको मैं बनाऊँ बताऊँगी, जो भी है इस बुक के अंदर मैं आपको बताऊँगी। कारक, आज का चैप्टर है अपना कारक, हिंदी व्याकरण की बुक से लेसन नंबर सेवन। वह कुर्सी पर बैठ गया। ये पर इसमें क्या है ये? कारक। कारक का, कारक के जो चिन्ह है मैं आपको आगे बताऊँगी। गौरव स्कूल से घर आया, उसने माँ को आवाज़ लगाई। माँ ने हरीश को भोजन दिया। पिताजी ने हरीश के लिए घड़ी खरीदी। उसने चम्मच से खीर खाई। वाक्य में संज्ञा या स्थान की अवस्था या रूप से क्रिया के साथ उसका संबंध प्रकट होता है। वो इस प्रकार बताया गया है कि कौन क्या कर रहा वह कुर्सी पर बैठ गया, गौरव स्कूल से घर आया, उसने माँ को आवाज़ लगाई। माँ ने हरीश को भोजन दिया। पितानी, पिताजी ने हरीश के लिए घड़ी खरीदी। तो किसने किसके लिए क्या किया है और कौन आया, कौन गया, ये सब इसमें बताया जाता है। कारक में क्या, कारक की परिभाषा क्या होती है बच्चों? कारक किसे कहते हैं? संज्ञा या सर्वनाम का क्रिया के साथ संबंध बताने वाली अवस्थाओं को कारक कहा जाता है। कि संज्ञा या सर्वनाम के साथ क्या संबंध संबंध बताने वाली जो अवस्था, जो स्थिति होती है बताई जाती है, उसे हम क्या कहते हैं? कारक। प्रत्येक वाक्य में हरीश संज्ञा की अवस्था बदली हुई है। तो हरीश को हरीश के लिए, दूसरे वाक्य का सर्वनाम वह तीसरे वाक्य में अपनी अवस्था बदलकर उसने हो गया। तो इसमें यहाँ पे उपयुक्त वाक्यों में पुनः पढ़िए और तुलना करके सही वाक्य पर, सही वाक्य पर राइट का चिन्ह लगाना है। वर्ग क दिया हुआ है और वर्ग ख दिया हुआ है। हरीश स्कूल घर आया, ये कोई सेंटेंस हुआ? नहीं। तो इसमें सही सेंटेंस क्या होगा? हरीश स्कूल से घर आया। कहाँ से घर आया? स्कूल से। वह कुर्सी बैठ गया। कौन? वह कुर्सी बैठ गया, कोई भी सेंटेंस का मतलब नहीं हो रहा है। तो इसका ठीक सही, ठीक तरीके से अपन क्या लिखेंगे? वह कुर्सी पर बैठ गया, वह कुर्सी पर बैठ गया, ये पूरा प्रॉपर सेंटेंस होगा। उस माँ आवाज़ लगाई, उसने माँ को आवाज़ लगाई। सही सेंटेंस कौन सा होगा? उसने माँ को आवाज़ लगाई। माँ हरीश भोजन दिया। किसने किसको भोजन दिया? इसमें कोई भी बता नहीं रहा है। माँ ने हरीश को भोजन दिया। उस चम्मच खीर खाई, उसने चम्मच से खीर खाई।
पिताजी हरीश घड़ी खरीदी। पिताजी ने हरीश के लिए घड़ी खरीदी। किसने किसके लिए घड़ी खरीदी? पिताजी ने हरीश के लिए घड़ी खरीदी। तो इसमें कुछ जो सेंटेंस वर्ग क में दिया होता है, ये बिल्कुल सेंटेंस प्रॉपर नहीं थे, तो इसको ये प्रॉपर करके लिखे हुए हैं वर्ग ख में। तो अपन को भी डिफरेंस पता चल रहा है यहाँ पे कि ये सेंटेंस है हरीश स्कूल घर आया, ये कोई मतलब नहीं हुआ। तो इस प्रॉपर सेंटेंस में लिखेंगे हरीश स्कूल से घर आया। तो ठीक इसी प्रकार हम आगे पढ़ेंगे। वर्ग में वर्ग क में जिन अनु अनुपस्थिति से वाक्य अटपटे मालूम पड़ते उन्हीं शब्द को वर्ग ख में प्रयोग करने वाक्य स्पष्ट अर्थ बताते हैं। ऐसे वाक्य को अन्य शब्दों का आपसी संबंध प्रकट करते हैं। ये पसर्ग अथवा विभक्ति चिन्ह कहलाते हैं। कारक कितने प्रकार के होते हैं? आठ प्रकार के। कारक आठ प्रकार के होते हैं। कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक, संबंध कारक, अधिकरण कारक, संबोधन कारक। कारकों को प्रकट करने वाले चिन्ह ने, को, से, के लिए, का, में, पर आदि को कारक चिन्ह या विभक्ति कहते हैं। कारक चिन्ह के यहाँ पे जो एक टेबल बनी हुई है वो देखे, कारक दिए हुए, कार्य लक्षण दिए हुए, कारक चिन्ह और वाक्य दिए हुए हैं। कर्ता कारक, कार्य करने वाला जो होता है उसे कर्ता कारक, कर्म कारक जिससे क्रिया का फल पड़ता है, करण जिससे साधन का कार्य होता है, संप्रदान कारक कार्य इसके लिए होता है, अपादान अलग होने के लिए दर्शाया जाता है, संबंध कारक ये जोड़ता है, अधिकरण किसी वस्तु या व्यक्ति की स्थिति दिखाई देती है, संबोधन कारण पुकारने का भाव, कर्ता ने कर्म को करण से, संप्रदान को या के लिए, अपादान से पृथक, संबंध कारक काकी के रारी रे, अधिकरण में पे पर, संबोधन कारक हे अरे ओ। तो इसके वाक्य भी ठीक इसी प्रकार बने हुए हैं। आपको इसको ध्यान से पढ़ना है। इसकी सारणी मैं बताऊंगी जो आपको नोटबुक के अंदर लिखना है। ठीक इसी प्रकार आपको कुछ भी डाउट होने पर आप मुझे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।